तो पहले श्लोक में वो कहते हैं चेतो दर्पण मार्जनम, किस प्रकार ये हरिनाम जो Hare Krishna महामंत्र है हमारे चित्त के दर्पण में, जो हमारे चित्त में जो गंदगी, जो मैल भरी पड़ी है, उसको साफ करने में हमारी सहायता करता है। और आनंदाम बुद्धिवर्धनम, जब एक, एक जप करने वाला व्यक्ति या एक प्रोग्रेसिव चैंटर धीरे धीरे हरिनाम का जप करते रहता है तो वो आनंदाम बुद्धि, वो एक सागर के समान आनंद की अनुभूति करता है अपने जीवन में। फिर दूसरे श्लोक में महाप्रभु कहते हैं नाम नाम अकारी बहुधा निज सर्व शक्ति तत्रापिता नियमित स्मरणे न कालः। हे भगवान, आपका जो पवित्र नाम है उसमें आपने सभी शक्तियों को भर दिया है और इन शक्ति और इस, इस नाम को जप करने का कोई देश काल नियम पात्र कुछ भी आपने ऐसा कोई कंडीशन नहीं रखा है। कोई भी कहीं पर भी किसी भी स्थान में किसी भी समय जप कर सकता है। लेकिन मेरा इतना बड़ा दुर्भाग्य है, दुर्दैव मिदृशम यहा जनि नानुराग, कि मुझे इस नाम में अनुराग नहीं है, मुझे इस नाम में रुचि नहीं है, ये मेरा दुर्भाग्य है। तो नाम में रुचि कैसे लाएंगे? नाम में रुचि लाने के लिए या नाम को निरंतर जप करने के लिए अगले श्लोक में महाप्रभु बताते हैं कौन है वो व्यक्ति जो हरिनाम को निरंतर जप कर सकता है। क्योंकि नाम जप करने के लिए हमें एक स्टेट ऑफ कॉन्शियसनेस चाहिए, एक चेतना का हमें स्तर चाहिए। वो चेतना क्या है उस व्यक्ति की, वो बताते हैं। ये जो श्लोक आज हम सुनने जा रहे हैं, ये समझ लीजिए हमारे गौड़ीय वैष्णव की जो फिलॉसफी है, जो दर्शन है, उसमें बहुत ही महत्वपूर्ण श्लोक है। और खासकर साधकों के लिए, जो लोग भक्ति में आगे बढ़ रहे हैं, जो लोग भक्ति करना चाहते हैं, उनके लिए तो ऐसा कहा गया है कि इस श्लोक को अपने गले में सदैव बांध के रखना चाहिए। इन श्लोक को एक मोती में पिरो करके अपने गले में सदा बांध के रखना चाहिए, ताकि हम जब भी संसार में रहे ये श्लोक हमारे मस्तक में रहे। और अगर कोई इस श्लोक को पालन करने में इस सक्षम हो गया तो वो भक्ति के सभी अंगों को, सभी मर्मों को, सभी तत्वों को बहुत कुशलता से जान पाएगा। तो आइए ये श्लोक हम देखते हैं। मैं आपको ये श्लोक अभी शेयर करता हूँ, हम थोड़ा रिसाइट करेंगे और फिर हम लोग इस पर चर्चा करेंगे। तो ये श्लोक है Shikshashtakam प्रार्थना का तीसरा श्लोक, जिसमें चैतन्य महाप्रभु कहते हैं तृणाद अपि सुनीचेना तरोर इवा सहिष्णुना अमानिना मानदेना कीर्तनीय सदा हरि, है ना। तो इसका ट्रांसलेशन इस प्रकार है, one who thinks himself lower than the grass, who is more tolerant than a tree, and who does not expect personal honor but is always prepared to give all respect to others, can very easily always chant the holy name of the Lord.
तो यहाँ पर महाप्रभु बता रहे हैं त्रिनाद अपि सुनीचेना। तृण, तृण मतलब क्या होता है? घास का टुकड़ा। जो व्यक्ति तृण से भी ज्यादा विनम्र होता है, सुनीचेना, नीचेना, अपने आप को नीच मानता है, सुनीचेना मतलब और भी ज्यादा नीच मानता है, और तरोर इवा सहिष्णुना, तरोर मतलब वृक्ष, पेड़ से भी ज्यादा सहिष्णुना, सहिष्णुता, टॉलरेंस रखता है। अमानिना मान देना, अपने मान की कोई कामना नहीं करता, अमानिना मान देना, दूसरों को सदैव मान देता है। हाँ, कीर्तनिया सदा हरि, ऐसा व्यक्ति भगवान श्री हरि का कीर्तन सदा कर सकता है। यह है क्वालिफिकेशन। तो कई लोग जब हम कह, लोग कहते हैं कि हमें इतना हम नाम जप करें, हमें टेस्ट नहीं आ रहा, हमारा मन भटक रहा है, मन नहीं लग रहा, उसका कारण ये है क्योंकि हमारे अंदर वो योग्यता नहीं है, हमारे अंदर वो क्वालिफिकेशन नहीं है या वो गुण नहीं है जो नाम को जप करने के लिए चाहिए। इसलिए आज के इस क्लास में हम देखेंगे हाउ टू डेवलप ह्यूमिलिटी, विनम्रता कैसे हम डेवलप कर सकते हैं, और हम कुछ उदाहरण देखेंगे कैसे भगवान ने विनम्रता को प्रैक्टिस किया है, कैसे चैतन्य महाप्रभु ने विनम्रता प्रैक्टिस किया, और डाउन द लाइन हमारे आचार्य ने कैसे हमें विनम्रता को सिखाया है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, इसको आप ध्यान से सुनिए और हो सके तो कुछ नोट्स बनाइए और प्रैक्टिकली इसको अपने जीवन में अप्लाई करने का प्रयास कीजिए, तो शायद भगवान की कृपा से आपको इससे बहुत लाभ होगा। तो वैष्णवों के 26 गुण बताए गए हैं। टोटल चैतन्य चरितामृत में 26 गुण बताए गए हैं जो वैष्णव एक एग्जिबिट करते हैं। एक वैष्णव को अगर आपको जानना है तो उनके गुणों के आधार पर जानना चाहिए। वैष्णव को कभी भी हम केवल बाहरी एक्सपीरियंस अपीयरेंस नहीं जानते, वो भी दरकार है हमें। जैसे हम तिलक लगाते हैं, कंठी माला पहनते हैं, धोती कुर्ता पहनते हैं, तो ये भी जरूरी है। लेकिन केवल कोई व्यक्ति अगर ये बाहरी रूप से वैष्णव दिखे तो जरूरी नहीं कि वो वैष्णव है या वो भक्त है। भक्त जाना जाता है अंदरूनी गुणों के द्वारा। जैसे जब भगवान कपिल अपनी माता देवहूति को भक्ति के बारे में बता रहे थे, तो माँ से वो कहते हैं कि जो व्यक्ति भगवान के भक्तों या वैष्णवों का संग करता है वो भक्ति को समझ सकता है। तो तुरंत देवहूति ने पूछा, मैं कैसे पहचानूँगी कि व्यक्ति वैष्णव है कि नहीं है? तो उन्होंने एक बहुत ही हिट श्लोका, फेमस श्लोका बताया था भागवतम से। वो कहते हैं, तितिक्षवा का कारुणिका सुहृद सर्वदेहिना अजात सत्रव शांत साधव साधुभूषणा। आप किसी व्यक्ति में यदि तितिक्षवा, टॉलरेंस, सेम, कारुणिका, दया, हाँ, तितिक्षा कारुणिका, सुहृद सर्वभूताना, ऐसा व्यक्ति जो बहुत सहिष्णु है, जो बहुत दयावान है, जो सभी व्यक्तियों का सुहृद है, एक बेस्ट फ्रेंड है, सर्वदेहिना अजात शत्रु, जिसका कोई शत्रु पैदा नहीं हुआ, हाँ, साधव साधुभूषणा, उसकी साधुता, उसकी क्वालिटीज, उसकी गुणवत्ता, उसके भूषण है, उसके उसके अलंकार है। तो एक साधु को कोई बड़ा ज्वेलरी या पहनने के दरकार नहीं होती है। हाँ, जो वो उसके गुण ही उसके आभूषण है। क्योंकि हम आभूषण क्यों पहनते हैं? हम पहनते ताकि सुंदर दिखे, ताकि दुनिया हमसे अट्रैक्ट होए और हमारा वाह वाह करे, हमें गुणगान करे। लेकिन एक साधु जहाँ जाता है, हाँ, जहां पर एक भक्त जाता है, वो अपने गुण को इस तरह प्रदर्शित करता है या करती है कि दुनिया उससे अट्रैक्ट होती है, केवल उसके गुणों को देख करके। तो इसीलिए आप देखोगे ये गुण डेवलप करना बहुत जरूरी है। कई बार हम भक्ति में तो जुड़ते हैं, लेकिन हम हम ये गुणों पर काम नहीं कर पाते हैं और हमारे जब व्यवहार में कोई चेंजेस नहीं आता तो फिर दुनिया में कहती है क्या भक्ति तुम कर रहे हो, तुम्हारे तो कोई चेंजेस नहीं आया। इसलिए भक्ति करने से प्रैक्टिकल पॉजिटिव ट्रांसफॉर्मेशन जरूर दिखना चाहिए हमारे जीवन में। हमें खुद को भी दिखना चाहिए और सामने वाले व्यक्ति को भी दिखना चाहिए, ये बहुत जरूरी है। तो तृणादपि सुनीचेना, हाँ, तृण से भी ज्यादा विनम्रता। आप देखोगे तृण होता है तो जब एक व्यक्ति उस पर पांव रखता है तो क्या होता है, वो झुक जाता है, लेकिन फिर जैसे ही वो पांव उठा उठाता है तो वो फिर से खड़ा हो जाता है वो तृण। तो महाप्रभु कह रहे हैं उससे भी ज्यादा विनम्र होना, ये इतना आसान नहीं है, लेकिन फिर भी ऐसे एग्जाम्पल्स है जहां पर लोगों ने ऐसा एग्जिबिट किया है। तो सबसे पहले हम देखते हैं भगवान कृष्ण के बारे में। कृष्ण स्वयं इतने विनम्र थे, है ना। आप देखिए जब भीष्म पितामह ने एक बार दुर्योधन भीष्म पितामह के पास गए और भीष्म पितामह को कहा कि पिता पितामह आप शायद युद्ध अपने पूरे दिलो जान से नहीं कर रहे हो, आप अपनी पूरी शक्ति नहीं लगा रहे हो और इसीलिए जो है वो अभी तक हम युद्ध जीत नहीं पा रहे। तो भीष्म पितामह को बहुत गुस्सा आया, बोला अरे कैसे, मैं अब तो पूरा युद्ध कर रहा हूँ। तो बोले कल मैं ऐसा भीषण युद्ध करूंगा कि जिससे सभी पांडवों को मैं खत्म कर दूंगा। तो जब अगला दिन युद्ध शुरू हुआ तो भीष्मदेव इतना जोरदार वर्षा कर रहे थे तीरों की कि अर्जुना को सह ही नहीं पा रहे थे। अर्जुना पूरा भयभीत हो गए और भगवान जो है, भगवान को भी बहुत सारे तीर लगे, उनके सर से भी खून निकला। तो एक पॉइंट के बाद आके भगवान ने देखा, अरे बाप रे, आज तो ये भीष्मदेव कुछ अलग ही अवतार में आए पूरा। भगवान ने देखा ये अर्जुन के बस की बात नहीं है इसको सहना। तो भगवान इतने क्रोधित हो गए थे कि वो जो घोड़े का लगाम छोड़ करके उतरे और इतने क्रोधित थे कि वो क्रोध में आकर के देखे मैं क्या पकड़ के इसको मारूं भीष्मदेव को। तो एक पहिया रहता है।
रथ का पहिया, वो पहिया को लेकर के जो है वो मारने जा रहे हैं भीष्मदेव को। और इधर से अर्जुना जो है वो भगवान का पांव पकड़ और कह रहे भगवान नहीं, आप ये मत कीजिए, क्योंकि आपने प्रतिज्ञा ली है कि आप महाभारत युद्ध में कोई भी अस्त्र या शस्त्र नहीं उठाएंगे, मैं आपकी प्रतिज्ञा को तोड़ने नहीं दूंगा। भगवान बोले अरे भाड़ में गई मेरी प्रतिज्ञा, मैं इसको नहीं छोड़ूंगा, आज ये तुम पर प्रहार करने जा रहे हैं, कोई तुम्हारा बाल बाका नहीं कर सकता। तो भगवान का पांव अर्जुन पकड़े हुए हैं और भगवान अर्जुन को पूरा घसीटते हुए लेके जा रहे हैं और जो है वो जो चक्का है अपने हाथ में पकड़ के मारने के लिए भीष्मदेव को जा रहे हैं। भीष्मदेव जो है वहां खड़े होकर के हाथ ऊपर कर देते हैं, बोलते हैं मेरा काम हो गया। कि भीष्मदेव ने कहा था कि या तो पांचों पांडव की कल मृत्यु होगी या भगवान को अपना जो वाव है या भगवान को अपना जो वादा है वो तोड़ना पड़ेगा। भगवान ने जो कसम खाई थी कि वो अपना कभी अस्त्र शस्त्र नहीं उठाएंगे, वो तोड़ना पड़ेगा। तो देखिए दो शुद्ध भक्त खड़े हैं आमने सामने, सामने भीष्मदेव है वो भी शुद्ध भक्त है, वो भी महाजन है, और पीछे अर्जुना है, और दोनों भक्तों के बीच में कौन झुक जाता है? भगवान झुक जाते हैं। भगवान अपना वाव तोड़ देते हैं। भगवान अपना, चाहे भगवान को पता है कि आगे आने वाले दुनिया में कई लोग हैं जो लोग मेरी भर्त्सना करेंगे, जो लोग ये कहेंगे हाँ कि मैं, मैंने नीति को तोड़ा है या मैंने छल किया है, वो चलेगा मुझे, लेकिन मेरे भक्तों को कोई कुछ नहीं कर सकता। कौन त्या प्रतिजानी न मे भक्त प्रणश्यति। तो इसीलिए भगवान वहां विनम्रता दिखाते हैं। ऐसे कई और उपाख्यान है जहां पर जो है भगवान कितने विनम्र भाव रखते हैं। सुदामा, जब सुदामा भगवान के घर में आते हैं तो आप देखिए भगवान को जैसी पता चलता है कि सुदामा आ गए हैं, तो भगवान उस समय अपने, वो उस समय रुक्मिणी के वो बेड पर बैठे हुए थे और उनको जैसी खबर मिली वो आओ ना ताओ देखे और भाग रहे एकदम। कोई उनके शरीर पे जो है उनका दुपट्टा जो उन पर था सब गिर रहा है, लहरा रहा है, उनको कोई फर्क नहीं। और जा करके गेट में जाकर सुदामा को लेके आते हैं। और जब सुदामा को देखिए वो एक तो एक फटा एकदम भिखारी टाइप है, फटे कपड़े पहना हुआ है, एकदम पाँव में छाले हो रखे हैं उसके, बेहाल हो रखा है, और भगवान उसको गले लगा करके उसको अंदर लेके आते हैं। और देखिए भगवान सीधा उसको ला करके अपने पर्सनल बेड, रुक्मिणी का जो पैलेस है, रुक्मिणी का जो मेन उनका महल था, उसके अंदर ला करके अपने पर्सनल बेड पे भगवान बैठाते हैं। और भगवान अपने हाथों से सुदामा के पांवों से के कांटे निकाल रहे हैं और उसके पांवों का जल को धो, धो रहे हैं। और सभी रानियां खड़ी हुई है, सभी उनकी जो पटरानियां हैं, जामवती, सत्यभामा, रुक्मणी, नागनजीती, सब अवाक हुए देख रहे हैं। कई हजार हजार नौकर दासियां दासियां हैं, किसी को भगवान छूने नहीं दे रहे, अपने हाथों से उनका पांव साफ कर रहे हैं, धो रहे हैं और आनंद से सेवा कर रहे हैं। कितना विनम्रता भगवान दिखा रहे हैं अपने भक्तों के प्रति, है ना। तो एक्चुअली जब हम कोई भी गुण की बात करते हैं तो उसका टॉप मोस्ट एपिटोम वो भगवान में ही है, वो गुण पहले, पहली बात तो। फिर आप देखिए जब राजसूय यज्ञ का बात आया तो अलग अलग लोग अलग अलग सेवा कर रहे थे, लेकिन भगवान कौन सी सेवा किए? भगवान जाकर के शू स्टैंड, जूते चप्पलों के वहां जाके रहे और जो भी ब्राह्मण लोग आते थे उनका पांव धो करके उनके जूते चप्पल या खड़ाऊ को भगवान रखते थे जो स्टैंड में। ये सेवा भगवान की। तो भगवान इतने विनम्र है, इतने विनम्र है कि भगवान कोई भी चीज का क्रेडिट लेना चाहते हैं। पूरा महाभारत युद्ध हो गया, भगवान ने किसको क्रेडिट दिया? अर्जुना को क्रेडिट दिया। अर्जुना तुम्हारे वजह से युद्ध जीते, है ना। तो आप देखोगे कि ये विनम्रता भगवान में कूट कूट के भरी हुई है। अगर आप सहिष्णुता की बात करोगे, देखो भरी सभा में राजसूय यज्ञ चल रहा है, वहां पर सभी लोग मौजूद हैं, सभी बड़े बड़े राजा पूरे दुनिया से आए हुए हैं, बड़े बड़े ऋषिगण आए हुए हैं, और सब लोग जो है एक ही व्यक्ति को ग्लोरीफाई कर रहे हैं, एक ही व्यक्ति को जो है राजा का पोस्ट दे रहे हैं, उनका गुणगान कर रहे हैं, वो है भगवान कृष्ण। और उस सभा में एक ही शिशुपाल अपने ईर्ष्यावश भगवान को जो है कितनी खरी खोटी सुना रहा है, सौ गालियां वो देता है। आप सोचिए ऐसे सभा में जहां पर आपको इतना सम्मान मिल रहा हो, जहां पर आपका इतना गुणगान हो रहा हो, अगर कोई हमें एक भी नेगेटिव वर्ड कह देगा तो हमारा ईगो कितना हर्ट हो जाएगा और हम तुरंत कहेंगे इसको निकाल के फेंक दो यहाँ से बाहर। लेकिन भगवान सौ गालियां सहे हैं, ये आसान नहीं है, ये आसान नहीं है। भगवान कितना सह सहे हैं अपने अपने भक्तों के लिए सहते हैं। और तो इसलिए आप देखोगे अगर पर्सनली भगवान कृष्ण में आप देखोगे ये गुण जो है बहुत कूट कूट के भरे हुए हैं। और भगवान कभी भी अपने को कुछ श्रेय लेना चाहते हैं, वो चाहते हैं कि मेरे भक्तों का गुणगान हो, ये भगवान की महिमा है। तो वही मूड, वही चीज जो है हमारी परंपरा में सभी जो आप देखोगे आचार्यगण ये लेकर के आते हैं। आप देखो चैतन्य महाप्रभु को, चैतन्य महाप्रभु इतने विनम्र थे। महाप्रभु जब बनारस में प्रकाशानंद सरस्वती और उनके हजार शिष्य लोग जो मायावाद का प्रचार कर रहे थे, जो कहते थे कि ईश्वर निराकार है, ईश्वर ब्रह्म है, ईश्वर का कोई रूप नहीं है, कोई आकार नहीं है, तो महाप्रभु के भक्त जे तपन मिश्रा और चंद्रशेखर, ये दोनों महाप्रभु कहे बनारस में, महाप्रभु ये लोग जब ये मायावाद का प्रचार करते हैं तो हमें बहुत पीड़ा होती है। और बड़ी अद्भुत बात है कि आज आपके यहाँ होते वर भी इनको कृपा नहीं मिल रही है, और आप जो है आपके होते हुए भी ये लोग जो है आज ये मायावाद का प्रचार कर रहे हैं, ये हमसे सहन नहीं होता। महाप्रभु प्लीज कृपा करो इन पर, इनके इस मायावाद दर्शन का खंडन करो। तो उस समय एक ब्राह्मण आया और उसने चैतन्य महाप्रभु को कहा कि महाप्रभु आज मेरे घर में भोजन है, आप प्लीज उस भोजन के लिए पधारिए। और वहां पर मैंने इन सन्यासियों को भी बुलाया है, वहां पर मैंने इन प्रकाशानंद सरस्वती और उनके मायावाद सन्यासी सभी लोग को आमंत्रण किया है, प्लीज आप वहां पर आइए।
हालांकि महाप्रभु जानते थे कि ये सब मायावाद संन्यास है, ये सब उल्टी सीधी बात वहां करेंगे, लेकिन फिर भी महाप्रभु अपने भक्तों के निवेदन पर उन पर कृपा करने के लिए गए। और जब चैतन्य महाप्रभु वहां गए तो क्या करे महाप्रभु, वो लोग तो बड़े बड़े आसन में बैठे हुए थे ऊपर, लेकिन महाप्रभु जाकर के उस स्थान में बैठ गए जहां पर लोग हाथ धोते हैं। खाना खाने के बाद जब हाथ धोते हैं <clears throat> उस स्थान में जाकर के चैतन्य महाप्रभु बैठ गए। लेकिन उनके शरीर से बहुत आभा निकल रही थी, बहुत तेज आभा और प्रकाश निकल रहा था। तो <clears throat> जब प्रकाशानंद सरस्वती आए, उन्होंने देखा, अरे ये कौन सन्यासी बैठा हुआ है, एकदम तरुण अवस्था महाप्रभु, क्योंकि महाप्रभु की उम्र उस समय चौबीस पच्चीस साल रही होगी, और इतने सुंदर सात फीट उनका हाइट था, सुंदर सुंदर उनके अंग एकदम चमकते हुए, तप्त कांचन गौरांगी, हाँ पिघलता हुआ सोना जैसा उनका शरीर, और एकदम इतना सुंदर शरीर, और उससे एकदम आ, सोने स्वर्ण की जैसे आभा निकल रही है। और चैतन्य महाप्रभु वहां बैठे हुए हैं उस स्थान पर, तो इनको बड़ा आश्चर्य हुआ, अरे आप इतने सुंदर सन्यासी यहाँ क्यों बैठे हुए हो? तो महाप्रभु ने कहा कि आप सब बड़े प्रकांड विद्वान हो, मेरा, मेरी कोई योग्यता नहीं है कि मैं आप लोग के साथ बैठूं। हाँ, मैं तो एक तुच्छ, एक निम्न जाति का सन्यासी हूँ, मैं आप लोग के साथ कैसे बैठ सकता हूँ? लेकिन उनके शरीर से आभा निकल रही है, तो ये लोग बड़े हैरान हो रखे हैं, अरे तो नहीं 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 आप आइए हमारे साथ, आइए हमारे साथ बैठिए। फिर प्रकाशानंद सरस्वती ने कहा चैतन्य महाप्रभु को कि देखिए हम सब हम सब सन्यासी जो हैं, हम लोग वेदांत को पढ़ते हैं, तर्क वितर्क करते हैं कि भगवान कौन है कैसे है, लेकिन आप तो पागलों की तरह जो है ये Hare Krishna महामंत्र जप करते हुए नाचते हो, घूमते हो, गाते हो, तुम हमारे साथ बैठ के वेदांत क्यों नहीं पढ़ते हो? तब महाप्रभु ने वहां पर कहा कि मेरे गुरु जो हैं उन्होंने मुझे मूर्ख देखा, गुरु मोरा मूर्ख देखी करिला शासना, मेरे गुरुदेव ने देखा कि मैं मूर्ख हूं, मैं ये वेदांत पढ़ने के योग्य नहीं हूं, इसीलिए उन्होंने मुझे आदेश दिया कि तुम केवल नाम संकीर्तन करो। और जैसी मैंने ये Hare Krishna महामंत्र का नाम संकीर्तन किया तो मैं पागल हो गया। मैं मेरे गुरु के पास गया और मैंने कहा, किबा मंत्र दिले गोसाई किबा तार बल, जपिते जपिते होइले मन पागल। हे गोसाई, हे गोस्वामी, तुमने मुझे क्या मंत्र दे दिया है, इसको जपने से तो मेरा मन पागल होते जा रहा है, ऑटोमेटिक मेरे अंदर रोमांच आ रहा है, मेरे अंदर आनंद उत्पन्न हो रहा है, मेरे रोम खड़े हो जा रहे हैं, मेरा शरीर पुलकित हो जा रहा है, हाँ पुलकित शरीर हो जा रहा है, मेरे को क्या मंत्र दे दिया। तब मेरे गुरु ने कहा, यही तो इस मंत्र का फल है, जो भी इसको जपता है इस मंत्र को, उसके अंदर तुरंत कृष्ण प्रेम उत्पन्न होता है, उसके अंदर भाव उत्पन्न होते हैं और तुम्हारा जीवन इसी में सफल हो जाएगा। चैतन्य महाप्रभु ने इतने विनम्रता से इस बात को कही कि सारे सन्यासी आश्चर्यचकित हो गए। देखिए महाप्रभु खुद स्वयं भगवान है और वो क्या कह रहे हैं, गुरु मोरे मूर्ख देखी, मैं मूर्ख हूं और गुरुदेव ने मुझे मूर्ख देख करके मुझे आदेश दिया और मैं उस आदेश का पालन कर रहा हूं। बस ये है भगवान, ये है महाप्रभु की ह्यूमिलिटी, उनकी विनम्रता। तो <clears throat> और एक बार, एक बार कश्मीरी पंडित करके एक बड़ा ही विद्वान, उस समय क्या था बंगाल में, उस समय ये संस्कृत पर तर्क वितर्क होता था। जैसे आज अखाड़ा में युद्ध होता है ना, मल्ल युद्ध होता है, उसी प्रकार उस समय डिबेट होता था। तो जो जितना विद्वान है वही जीतता था और उसको आ, टाइटल मिलता था कि ये दिग्विजय पंडित हो गया है, इसने सभी को हरा दिया है। ऐसा ही एक पंडित जो है वो आया, नवद्वीप में आया और उसने चैलेंज किया कि यहाँ के जितने ब्राह्मण हैं मैं सबको चैलेंज करता हूं, मुझसे आकर के तर्क वितर्क करो। सभी ब्राह्मण घबरा गए, बोले अरे बाप रे, ये तो कोई प्रकांड विद्वान आया है, अगर हम इससे हार गए तो हमारी बेइज्जती हो जाएगी। तो सबने उस समय निमाई पंडित जो है महाप्रभु, उनका नाम निमाई पंडित था बचपन में, तो वो भी बड़े विद्वान थे महाप्रभु, उनको भेज दिया, बोले जाओ तुम तर्क वितर्क करो कि अगर तुम हार गए तो तो हम लोग कहेंगे कि अरे तो बच्चा ही तो हारा है, और अगर तुम जीत गए तो हम कहेंगे जिस देश का बच्चा, जिस प्रांत का बच्चा हरा दिया तुमको, तो हमारी बात ही क्या है। तो विन विन गेम खेलने के चक्कर में उन्होंने निमाई पंडित को भेज दिया। अभी निमाई पंडित आते हैं और इनके साथ तर्क शुरू होता है, तो केशव कश्मीरी कहता है अरे तुम क्या मुझसे डिबेट करोगे? तो बोले देखिए महाशय, मैं आ, उतना तो मैं ज्ञाता नहीं हूं, लेकिन फिर भी आप आपसे मुझे ये कहा गया है आपसे तर्क वितर्क करने के लिए, आपकी जो इच्छा है आप बताइए, हम वैसा करेंगे। तो आ, उसने कहा ओके सुनाओ कुछ सुनाओ। तो फिर निमाई पंडित ने कहा नहीं आप पहले कुछ सुनाइए। तो केशव कश्मीरी ने वहां गंगा बह रही थी बगल में, तुरंत गंगा के गुणगान में सौ श्लोकों का उच्चारण कर दिया, तुरंत रच रच दिया, तुरंत सौ श्लोकों की रचना कर दी और गंगा का गुणगान किया। और सब वहां पर जितने भी लोग थे सब एकदम अवाक देखने लगे, अरे बाप रे इतना जल्दी इसने कंपोज कर दिया, सौ श्लोक कंपोज करके पोएट्री में तुरंत सुना दिया महाप्रभु को, निमाई पंडित को। फिर निमाई पंडित ने जो है केशव कश्मीरी ने कहा अब तुम सुनाओ। तो निमाई पंडित ने वही सौ श्लोक एज इट इज सुना दिया पूरा, जो अभी जस्ट सुना था। तो ये भी बड़ा चौंक गया केशव कश्मीरी, अरे तुमको इतना जल्दी याद कैसे हो गया? तो निमाई पंडित ने कहा जिस मां सरस्वती की कृपा से आपको ये श्लोकों की रचना करने की ताकत दी गई है, उसी मां सरस्वती की कृपा से मुझे श्रवण करके स्मरण करने की शक्ति भी उस, उन्होंने दी है, इसीलिए मैं जो है ये आपको सुना पाया। लेकिन महाशय इन श्लोकों में एक गड़बड़ी है। तो केशव कृष्ण ने कहा यह असंभव है, मेरी रचना में कोई गड़बड़ी नहीं हो सकती है। फिर महाप्रभु ने उसके चौसठवें श्लोक में एक उसमें गलती निकाली, वो टेक्निकल डिटेल से बात कभी हम और चर्चा करेंगे। तो जैसी ये केशव कश्मीरी गलती सुना, इसको एक्सेप्ट करना पड़ा कि ये तो मेरी गलती है।
और वो इतना उसका जो घमंड था वो टूट गया वहां पर कि वो एक्सेप्ट नहीं कर पाते कि मैं गलत कैसे हो सकता हूँ। तब क्या है, जो निमाई पंडित के जब सहपाठी थे वो हंसने लग गए, ए देखो बड़ा केशव कश्मीरी आया था, देखो हार गया, हार गया, हार गया, हार गया। तो फिर च-, अ, निमाई पंडित ने कहा नहीं देखो हंसो मत, अभी केशव कश्मीरी जो है वो अपने सही स्थिति में नहीं है और हो सकता है उनसे गड़बड़ी हो गई होगी, वो थके हुए होंगे, कल हम फिर से चर्चा शुरू करेंगे। तो उन्होंने कहा केशव कश्मीरी जी आप जाइए वापस, आराम कीजिए, कल फिर से हम चर्चा शुरू करेंगे इस पर। तब केशव कश्मीरी रात को जाते हैं और माँ सरस्वती की उपासना करते हैं और माँ सरस्वती के सपने में आती है और ये कहते हैं कि माँ आज तक मेरे मुख से कुछ गलत निकला नहीं, आज तक कोई ऐसा व्यक्ति सामने आया नहीं जिस पर मैं जो मुझे हरा पाए, लेकिन आज ही क्या है, इस कैसे हो गया। तब सरस्वती माँ ने कहा कि अरे मूर्ख, तुम जानते नहीं हो, आज तुम जिसके सामने बैठ के तर्क वितर्क कर रहे थे वो मेरे भी स्वामी है, वो स्वयं साक्षात कृष्णा है और वो जो इस लीला के रूप, रूप में चैतन्य महाप्रभु के रूप में आए हैं। तब नेक्स्ट दिन जाके केशव कश्मीरी निमाई पंडित के चरणों में गिर जाता, बोलता है मुझे माफ कर दिया, मुझसे गलती हो गई। तो एक्चुअली पॉइंट ये है कि देखिए निमाई पंडित जो है वो इतने विनम्र है, हालांकि इतने विद्वान है और वो जानते थे कि मैं इसको हराऊंगा, लेकिन कभी कभी उसके अहंकार इतना ज्यादा था उसके पास कि अगर उस समय निमाई पंडित भी उस पर हंसते और वो करते तो शायद वो सुसाइड कर लेता, लेकिन निमाई पंडित जो है वो शांत रहे। एक और घटना आती है जहां पर चैतन्य महाप्रभु ने एक टिप्पणी लिखी थी गीता पर या वेदांत सूत्र पर, उन्होंने भाष्य लिखा था, कमेंट्री लिखा था। और एक बार क्या हुआ, बोट में वो और उनके मित्र जा रहे थे और महाप्रभु ने उस अपने मित्र को दिखाया कि देखो मित्र, मैंने एक कमेंट्री लिखी है, आ, मैंने इस पर एक भाष्य लिखा है वेदांत सूत्र पे। तो उनका जो मित्र है वो रोने लग गया, वो बोला अरे मैंने भी एक भाष्य लिखा है, लेकिन अगर तुम्हारी भाष्य प्रचलित हो गई तो मेरा कौन पढ़ेगा, मेरी पूरी मेहनत बेकार हो जाएगी। महाप्रभु इतने विनम्र थे, उन्होंने अपनी भाष्य को नदी में फेंक दिया गंगा में और कहा मेरे मित्र तुम्हारी भाष्य जो है, तुम्हारी कमेंट्री जो है वो दुनिया में फैल जाए और प्रचलित हो जाए, मुझे मेरा वो नहीं चाहिए। तो इसीलिए आप देखोगे एक महापुरुष की जो उसकी योग्यता होती है वो होती है विनम्रता। एक्चुअली में जो ज्ञानवान व्यक्ति है वो विनम्र होता है, और जो अज्ञानी है वही ज्यादा अपना बोस्टिंग दिखाता है, अपना घमंड दिखाता है और वही अपने आप को बड़ा महान समझता है। क्योंकि विनम्रता ऑटोमेटिक जो है हमारे, अगर हमारे अंदर भक्ति उत्पन्न हो रही है और हमारे अंदर सही में ज्ञान आ रहा है तो विनम्रता हमारे अंदर ऑटोमेटिक होगी। ददाति ज्ञानम विनयम, ज्ञान जिसके अंदर आता है वो अपने आप विनय, अपने आप उसके अंदर विनम्रता आनी शुरू हो जाएगी। आप हमारे जो है परंपरा में देखिए कितने महान महान भक्त हुए जिन्होंने विनम्रता का कितना बड़ा उदाहरण दिखाया। हाँ, जैसे नरोत्तम दास ठाकुर, तो नरोत्तम दास ठाकुर एक राजा के पुत्र थे।
और चैतन्य महाप्रभु ने उनके लिए कृष्ण प्रेम जो है एक नदी में समा के गए थे। पद्मावती कर नाम करके एक नदी था जिसमें महाप्रभु ने आ, अपना कृष्ण प्रेम को छुपाया था। और महाप्रभु जो है एक बार वहां नदी के सामने नरोत्तम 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 करके चिल्ला रहे थे। तो सभी उनके जो <clears throat> पार्षद उन्होंने कहा, महाप्रभु आप क्यों चिल्ला रहे हो, किसका नाम ले रहे हो? तो बोले भविष्य में मेरा एक भक्त आएगा नरोत्तम दास नरोत्तम, और वो जो है मैं उसको कृष्ण प्रेम देना चाहता हूँ और इस नदी में मैंने उस प्रेम को समा दिया है। तो महाप्रभु ने उस पद्मावती नदी से कहा कि जिस दिन पहली बार नरोत्तम आपके नदी में स्नान करने आएगा उसको एक कृष्ण प्रेम दे देना, ये मेरा धन है उसको दे देना। तो बोले मैं जानूंगा कैसे? तो बोले जैसी आपके अंदर वो स्पर्श करेगा आपके अंदर उफान अपने आप शुरू हो जाएगा, आप समझ जाओगे कि आ गया। तो नरोत्तम दास ठाकुर का जन्म हुआ, वो तो एक राजा के पुत्र थे, और जब जन्म लेकर के जैसी वो उनके रात को सपने में महाप्रभु आए और उन्हें कहा नरोत्तम क्या कर रहे हो यहाँ पर, जाओ, मैंने तुम्हारे लिए एक अनमोल धन छुपा के रखा हुआ है, तुम्हारे लिए कृष्ण प्रेम छुपा के रखा है। बोले कहाँ? पद्मावती नदी में जाओ। तो नरोत्तम जाते रात को निकलते तीन चार बजे एकदम भोर जब सुबह हो रहा है वो जाते हैं, जैसी <clears throat> पद्मावती नदी में स्पर्श करते हैं तुरंत तूफान शुरू हो जाता है पद्मावती नदी में। समझ जाती है नदी कि अरे आ गया, आ गया वो नरोत्तम दास ठाकुर जो महाप्रभु के शुद्ध भक्त है। और उसके ऊपर नदी जो है अपना पूरा एक ऐसा पानी का जो उसके ऊपर एक बहाव आता है और पूरा उनका शरीर देखते ही गोल्डन बन जाता है, वो पूरा तप्त कांचन गौरांगी मतलब आ, पिघला हुआ सोना के समान बन जाता है। और उस दिन से तो उनको कुछ सूझा ही नहीं, केवल महाप्रभु का नाम गौर निताई गौर निताई गौरांगा गौरांगा करते करते जो है वो बोले मुझे वृंदावन जाना है। अभी जो है उनके घर में सब बोल रहे क्या हो गया तेरे को अचानक से, इसे क्या बोले नहीं मुझे तो कुछ नहीं और वृंदावन जाना है। आगे वृंदावन हो कैसे तो करके। लेकिन जब वृंदावन आते हैं तो उनको कहा था कि आते आते पहले तो कोई ट्रेन फ्लाइट नहीं था, पैदल चल के आ रहे थे। तो उनके वृंदावन पहुंचते पहुंचते तक सभी गोस्वामी जो थे, रूप गोस्वामी सनातन गोस्वामी जो है वो सब जा चुके थे इस धरती पर से। तो उनको इतना विरह होता है कि मैं इतना अभाग्य हूं कि मुझे किसी भी महापुरुष चैतन्य महाप्रभु के जो अनुयायी है उनके उनका संग नहीं मिला। इसलिए वो इस सॉन्ग लिखते हैं जो बहुत फेमस सॉन्ग है। आज हम किसी भी वैष्णव के तिरोभाव दिवस में ये सॉन्ग गाते हैं, जे आनिलो प्रेम धना करुणा प्रचुर हेनो प्रभु कोथा गेला आचार्य ठाकुर। अरे कहाँ गए वो आचार्य ठाकुर जिसने जे आनिलो प्रेम धना, जिसने कृष्ण के प्रेम को धरती पर लाया, हाँ, करुणा प्रचुर, जिसके हृदय में इतना करुणा था, वो आचार्य ठाकुर कहाँ गया।
फिर वो एक एक आचार्य का नाम लेकर के, कहा मोर रूप सनातन, कहा भट्ट रघुनाथ दास, सबका नाम लेके बोलते हैं, लास्ट बोलते हैं पासाने कुटिबो माथा, मैं मेरे माथा, मैं मेरे सिर को पाषाण एक पत्थर में पटक पटक के सिर फोड़ के शरीर त्याग दूंगा, लेकिन मैं इनका विरह सेपरेशन मैं झेल नहीं सकता। तो फिर जो है वो इतना विरह कर रहे थे कि महाप्रभु जो है उनको उनके सपने का आके उन्होंने कहा कि नरोत्तम तुम जाओ लोकनाथ गोस्वामी से दीक्षा लो, लोकनाथ गोस्वामी के पास जाओ, उनसे दीक्षा लो। अभी लोकनाथ गोस्वामी जो थे उन्होंने प्रण लिया था कि मैं जिंदगी में किसी को दीक्षा नहीं दूंगा। इतने विनम्र थे, हालांकि बड़े महान वैष्णव थे, वो चाहते थे, वो, वो चाहते थे तो कितने शिष्य उनके बनते, लेकिन उन्होंने कभी किसी को दीक्षा नहीं दिया। नरोत्तम दास ठाकुर गए उनके पास, बोले महाशय मुझे दीक्षा दे दो। तो लोकनाथ गोस्वामी ने कहा मैं माफ कीजिए, मैं किसी को दीक्षा नहीं दूंगा। ये बोले नहीं, मुझे तो आपसे ही लेना है। तो कितनी बार उनके पास गए वो, वो हर बार रिजेक्ट कर रहे, नहीं you can't take initiation from me, तुम मुझसे दीक्षा नहीं ले सकते, जाओ किसी और को ढूंढ लो। कितनी बार गए, लेकिन इनको था नहीं लूंगा तो मैं इनसे ही लूंगा, नहीं तो मैं कभी दीक्षा नहीं लूंगा। तो फिर एक बार वो देखे कि मैं क्या चीज से करूं खुश करूं, तो वो क्या किए, वो न, लोक देखे लोकनाथ गोस्वामी सुबह सुबह जब शौच के लिए जाते थे कि जंगल में, उस समय तो कोई टॉयलेट वॉयलेट नहीं होगा, जंगल में जाते थे, तो वो हर दिन जा करके उनके जाने से पहले जिस स्थान पे बैठ के वो शौच करते थे उसको क्लीन करते थे पूरा, अपने हाथों से उसको पूरा क्लीन करके पानी से धो धा के एकदम सफाई करते थे। सोचो राजा के बेटे हैं, और कई दिन तक ऐसा करते रहे। एक दिन लोकनाथ गोस्वामी आकर के देखे कि अरे ये सब इतना जगह साफ कैसे मिल रहा है। जैसे मान लीजिए आप अगर टॉयलेट हर दिन जा रहे हैं और आप देख रहे हो एकदम चकाचक टॉयलेट है, तो आप भी सोचोगे अरे हर दिन इतना क्लीन मिल रहा है, ये कौन कर रहा है, है ना। तो वैसे ही वो सोचे। तो एक बार उन-, फिर उन्होंने कहा ठीक है मैं देखूंगा, मैं कल जल्दी आऊंगा और देखता हूँ। और जल्दी आके देखा तो वो नरोत्तम दास ठाकुर जो है वो सफाई कर रहे हैं। उनका हृदय इतना पिघल गया, उन्हें कहा अरे तुम ये इतना तुच्छ कार्य तुम कर रहे हो मेरे लिए। तब उन्हें दीक्षा दिया। एकमात्र शिष्य जो बने लोकनाथ गोस्वामी के वो थे नरोत्तम दास ठाकुर। हाँ, इसलिए हम जो ये गीत गाते सुबह प्रभुपाद जी का जो हम आरती गाते हैं, श्री गुरु चरण पद्म, नरोत्तम दास ठाकुर ने इतने सुंदर भजन लिखे हैं, इतने सुंदर गीत लिखे हैं। अगर कोई उन गीतों केवल पढ़ ले, उनकी दो किताब बहुत फेमस हुई है और उन्होंने जो गीत लिखे वो है प्रार्थना और एक है प्रेम भक्ति चंद्रिका। ये दो किताब यदि कोई पढ़ लेगा तो वो शुद्ध भक्ति प्राप्त कर सकता है। इतने सुंदर प्रार्थनाएं उसमें, और उन्होंने अपने हृदय को पूरे वैदिक के सारे सार को, वेदास के सार को उस गीतों में प्रस्तुत कर दिया नरोत्तम दास ठाकुर ने। इतना महान वो भक्त बने नरोत्तम दास ठाकुर। तो देखिए विनम्रता से गुरु के हृदय को जीत लिया। ऐसे ही हमारे श्रीला भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर, वो इतने प्रकांड विद्वान थे कि उन्होंने सात साल की उम्र में गीता भागवतम सबको कंठस्थ कर लिया था। और उनके पिताजी भक्ति विनोद ठाकुर, हालांकि वो भक्ति विनोद ठाकुर खुद एक गुरु के भूमिका निभा सकते थे, <clears throat> उन्होंने इनको कहा तुम जाके गौर किशोरदास बाबा जी महाराज से दीक्षा लो। तो ये जब गए बाबा जी महाराज के पास, बड़े प्रकांड विद्वान ये, और उन्होंने कहा नहीं मैं दीक्षा नहीं दूंगा। सत्रह बार ये गए, उन्होंने कहा नहीं कल आना, अभी मैं अभी दीक्षा नहीं दूंगा। कभी बोलते थे मैं महाप्रभु से पूछ करके तुमको दीक्षा दूंगा, फिर नेक्स्ट दिन आते बोलते मैं भूल गया। ऐसे करके सत्रह बार गए। जब सत्रहवें बार वो गए, उन्होंने कहा बाबा जी महाराज यदि आप मुझे दीक्षा नहीं दोगे तो मेरा जीवन निरर्थक है, मैं जा करके अपना प्राण त्याग दे रहा हूं गंगा में। तब बाबा जी महाराज ने देखा कि ये व्यक्ति बहुत डिटरमाइंड है और ये जो है ये इसको मुझे दीक्षा देना ही पड़ेगा, और महाप्रभु की आज्ञा थी। तब बाबा जी महाराज ने उनको दीक्षा दिया। सोचिए कहाँ वो बाबा जी महाराज अंगूठा छाप, उनको अपना नाम लिखना तक नहीं आता था। और भक्ति सिद्धांत ठाकुर जी इंग्लिश में लेक्चर देते थे उस समय। मैं नाइनटीन ट्वेंटी सेवन, नाइनटीन, हाँ, नाइनटीन हंड्रेड की बात कर रहा हूँ, उन्नीस सौ दस बीस इस काल की बात कर रहा हूँ। अंग्रेजी में लेक्चर देते थे भक्ति सिद्धांत ठाकुर जी, और ऐसा इंग्लिश बोलते थे कि इवन ब्रिटिशर्स लोग उनके क्लास में बैठते थे तो वो डिक्शनरी लेके बैठते थे। इतना परफेक्ट उनका इंग्लिश था, इतने प्रकार विद्वान थे। लेकिन वो दीक्षा किसके लिए? बाबा जी महाराज जिनको भौतिक रूप से जो अंगूठा छापते, लेकिन आध्यात्मिक रूप से वो बड़े महान विद्वान भक्त थे, बड़े महान भक्त थे। तो आप देखोगे ये जो विनम्रता है, यही वैष्णवों के हृदय को जीतने का एकमात्र साधन है। आप श्रील प्रभुपाद जी के जीवन में देखिए, ये कितने विनम्र थे। प्रभुपाद जी ने कितना कुछ सहा, कितना कुछ सहा। जब प्रभुपाद जी, आपको शायद पता हो नहीं पता हो, लेकिन प्रभुपाद जी सुमति मोरारजी के पास जब टिकट के लिए गए थे तो उनके ऑफिस के बाहर पांच घंटे बैठे रहते सीढ़ी पर। उस समय उनकी उम्र साठ पैंसठ कुछ रही, यानी सत्तर साल की उम्र थी लगभग उनकी, और वो पांच घंटे बैठे रहे केवल उससे मिलने के लिए सुमति मोरारी, मोरारी से, क्योंकि वो एक, आ, एक स्टीम सिंधिया स्टीमशिप कंपनी की मालकिन थी, केवल एक फ्री टिकट प्राप्त करने के लिए ताकि वो जा पाए अमेरिका। और एक सोचिए सत्तर साल का बूढ़ा व्यक्ति एक कार्गो शिप में जलदूता में बैठ के जा रहा है, पैंतालीस दिन का वो जर्नी है, ना उसके पास कुछ खाने की सुविधा, ना कुछ प्रॉपर उस और कुछ कपड़े प्रॉपर ये, लेकिन बस एक सूटकेस जिसमें भागवतम है वो लेके जा रहे हैं। कितना सहनशील उनको बनना पड़ेगा आप सोचिए। और जब वो अमेरिका गए तो जिसके, जिसका उनका कांटेक्ट था, गोपाल अग्रवाल और शैली अग्रवाल, उनके घर में जिस फ्रिज में प्रभुपाद जी अपना, वहां तो कुछ खाने के लिए मिलता नहीं था उनको, तो वो आलू को उबाल करके खाते थे। उस आलू, उबले हुए आलू को रखने के लिए उनको फ्रिज में रखना पड़ता था, उस पे भी चिकन मटन रखा रहता था, उसमें नॉनवेज रखा रहता था उस फ्रिज में।
और ये वहीं पर रखते थे और कोई उपाय नहीं था इनके पास, कुछ नहीं था। और ये क्या है, कभी आप वो तो छोड़िए, ये जब बाउरी में गए थे उधर उस तरफ में, वहां तो और बुरी स्थिति, ये सब युवक युवतियां, एक सन्यासी है और वहां पर ये सब नंग धड़ंग हो करके कोई पी रहा है, कोई ड्रग्स खा रहा है, कुछ क्या कर रहा है। और प्रभा जी उन लोग के बीच में प्रभा जी समय बिता रहे थे। एक दिन तो रात को एक डेविड नाम का एक हिप्पी जो है वो इतना पागल हो गया, वो प्रभा जी रूम शेयर करा था, वो रात को छुरी लेकर के नशे में जो है प्रभुपाद जी पर प्रहार करने के लिए भागा और रात को बारह एक बजे प्रभुपाद जी स्ट्रीट पर आ गए, उनके पास कोई जगह नहीं था जाने के लिए। ये सब सहा है उन्होंने। इसलिए प्रभुपाद जी कहते थे कि मैंने जितना सहा है तुमको भक्ति देने के लिए, अगर मैं उसका वर्णन भी करूंगा तो तुम यहाँ बेहोश हो जाओगे। प्रभुपाद जी बता रहे थे चीज। इसीलिए आप देखिए एक्सट्रीमली टॉलरेंट वैष्णव लोग जो होते हैं वो इतना कुछ सहते हैं हम लोगों के लिए। तो आज हमें भी जो आप देखिए भक्ति मिल रही है या हमें भी ये मार्ग में चलने का मौका मिल रहा है, इसके लिए आप ये मत सोचिए कि हमारे अंदर कोई योग्यता है। एक्चुअली हमारे अंदर कोई योग्यता नहीं है। इसके लिए आज हम बड़े बड़े वैष्णवों ने बहुत कुर्बानी दी है, तब जाके आज हम लोग को ये दिन देखने का मौका मिल रहा है, है ना। तो देखिए जैसे आज आप गीता भागवतम पढ़ते हो, इस गीता के ज्ञान को प्रिजर्व करने के लिए कितना मेहनत किया गया है। प्रभुपाद जी रात रात भर लिखते थे जाग करके और खुद जाते थे प्रिंटिंग प्रेस में प्रिंट कराने के लिए। कई बार तो उनके पास खाने के लिए पैसे नहीं होते थे, लेकिन उन्होंने जाके प्रिंटिंग कराते थे। तो आज जो हमें ये ज्ञान मिल रहा है, हमें जो ये सीखने को मौका मिल रहा है, भगवान को जानने का मौका मिल रहा है, इसके पीछे कई महान वैष्णवों की बहुत बहुत कुर्बानियां हैं। इसलिए इस कुर्बानी को भूलना नहीं चाहिए हम लोग को। हमें कभी ये नहीं सोचना चाहिए कि अरे आज देखो हम डिवोटी बन गए, हम भक्त बन गए हैं, हम जो है भक्ति कर रहे हैं, हम बड़े महान भक्त है। नहीं, हम क्या महान भक्त है, ये हमें दूसरों की कृपा से प्राप्त हो रहा है। हाँ, इसलिए हम कहते हैं इसको बोरोड प्लूम्स। बोरोड प्लूम्स मतलब ये हमें किसी से हमने उधार में लिया हुआ है, ये कोई हमारी धरोहर नहीं है, हमने किसी उधार में लिया हुआ है। क्योंकि अगर बाकी वैष्णव बाकी भक्त लोग नहीं होते तो शायद आज हम भक्ति नहीं कर पाते थे, है ना। तो इसलिए जब आप मंदिर आते हैं, किसी भक्तों के संग में आते हो, तो आपको कितना आनंद आता है, कितना अच्छा लगता है। वो क्यों लगता है? क्योंकि कोई ना कोई भक्त तो है जो सुबह साढ़े तीन चार बजे उठ करके भगवान का पट खोलता है, भगवान की ड्रेसिंग करता है, भगवान को सजाता है, भगवान की आरती करता है, कोई गाता है यहाँ पर, कोई मंदिर की सफाई करता है, कोई प्रसाद बनाता है। तो कितनी व्यवस्था चल रही है, इसके पीछे कितने भक्तों का इसमें उसमें योगदान है। और हम केवल मंदिर आते तो मंदिर के चकाचौंध को देख करके हम आनंद लेते हैं, कीर्तन में भाग लेते तो आनंद आता है, लेकिन कोई तो मेहनत कर रहा है ना उसके पीछे। उसी प्रकार आप देखोगे हमारे घर में भी, आप लोग कई लोग जो है अपने घरों में रहते हो, तो आप अपने घर में भी जो है ये भावना को जागरूक रखना चाहिए हम लोग को।
देखिए, आज अगर घर में सब परिवार में एक साथ लोग हैं तो हर कोई कंट्रीब्यूट कर रहा है। हाँ, कोई अगर हस्बैंड है वो जाके कमा के ला रहा है, बच्चे हैं तो वो भी कुछ तो कंट्रीब्यूट कर रहा है, आज उनको देख करके आपको खुशी मिलती है। माताएं हैं वो सेवा कर रही है, कुकिंग कर रही है, तो हर एक का कंबाइंड कंट्रीब्यूशन बोल करके घर बनता है। अगर कोई उसमें सोचने लग जाए कि केवल मैं, मैं सब कुछ कर रहा हूं, मैं सब कुछ कर रहा हूं, तो ये जो मैं की भावना है, ये अहंकार हम लोगों को जो है आ, बहुत भारी पड़ सकता है। जैसे जब भगवान रामचंद्र रावण को मार करके अयोध्या वापस आए तो अयोध्या में आकर कौशल्या माँ को मिलने गए, तो कौशल्या माँ ने कहा, राम तूने रावण को मार दिया। तो भगवान राम ने कहा, माँ मैंने ही रावण को मारा। तो इसका मतलब क्या है? दो मतलब है, एक तो मैंने ही रावण को मारा और दूसरा है मैं, हाँ एपोस्ट्रोफी ये कोलोन, मैंने ही रावण को मारा। जो उसकी मैं की भावना थी कि मैं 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 सब कुछ हूं, मैं महान हूं, मैं ये हूं, मैं वो हूं, उसने रावण को मारा। तो हमारे अंदर जो रावण बैठा हुआ है, जो क्योंकि कलयुग में रावण और भगवान राम दोनों एक ही व्यक्ति के हृदय में एक साथ बैठते हैं वो लोग, तो कभी हमारा रावण वाला रूप सामने आ जाता है, कभी भगवान रामचंद्र के गुण सामने आ जाते हैं। तो ये जो रावण जो बैठा हुआ है, ये अगर हम ज्यादा इसको मैं मैं की भावना करेंगे तो क्या होगा, ये रावण जो है ये और फूलता जाएगा, फूलता जाएगा, फूलता जाएगा, और फिर एक दिन जो है हमारा अहंकार हमें लेके डूब जाएगा। इसलिए मैंने ही वो मैं हमें खत्म कर देगा। तो इसीलिए हम लोगों को विनम्रता प्रैक्टिस करनी चाहिए। अब प्रश्न आता है विनम्रता को प्रैक्टिस कैसे करें, हाँ, और सहिष्णुता प्रैक्टिस कैसे करें। दो लेवल पे प्रैक्टिस हो सकती है इसकी। एक है बॉडी लेवल पे, पहले शारीरिक ह्यूमिलिटी, बॉडीली ह्यूमिलिटी को प्रैक्टिस कीजिए। कैसे? मीनियल सर्विस करके। कोई ऐसा काम कीजिए जो तुच्छ हो, बाहरी दृष्टि से तुच्छ हो। फॉर एग्जाम्पल, जब हम टेम्पल आते हैं तो हम अगर टेम्पल में कुछ क्लीनिंग करें, कुछ झाड़ू मार रहे हैं या किसी भक्तों को प्रसाद सेवा कर रहे हैं हाथों से, तो ऐसी सेवा जो आम जनता के नजर में बहुत तुच्छ दिखती हो, ऐसा कोई कार्य करने से क्या होगा, हम हम्बल बनेंगे, है ना। जैसे अगर आप घर में, ऑफकोर्स घर में तो करना ही पड़ता है, लेकिन इन डिवोटी सर्कल में हम क्या है, जो है हम खास करके ये क्लीनिंग करना या बर्तन घिसना, इसलिए जब नए नए भक्त हम मंदिर ज्वाइन करते हैं ना, तो एक दो साल तक उनको केवल डीटी किचन में बर्तन घिसने की सेवा मिलती है कि भगवान के बर्तन घिसो, और वो बर्तन घिसते घिसते उसका हृदय घिस जाता है, उसका हृदय जो है वो साफ हो जाता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हम लोग को ये नहीं सोचना चाहिए कि ये छोटी सेवा या बड़ी सेवा है। ये बात नहीं है कि जो केवल बैठ के प्रवचन दे रहा है व्यासासन पर वही महान भक्त है, नहीं, ऐसा जरूरी नहीं है। जो झाड़ू मार रहा है श्रद्धा से, वो भगवान की सेवा कर रहा है। लेकिन कई बार लोग वो झाड़ू मारते वक्त भी बहुत प्राउड हो जाते हैं कि देखो मैं झाड़ू मारने वाला हूँ।
मेरे क्या बिना कहे कोई इस टेबल को इधर से उधर नहीं कर सकता, उसमें भी अहंकार आ जाता है। तो इसलिए क्या ये अहंकार एक ऐसी चीज है जो हमें भगवान से जुड़ने का के रोकता है। तो अगर हम अपने अहंकार को कम करके विनम्र सेवा करेंगे, खासकर वरिष्ठ भक्तों की सेवा करेंगे, तो ये विनम्रता हमारे अंदर आएगी। मेंटल लेवल पे कैसे विनम्रता करना, हमें हमेशा देखना चाहिए कि हमारे ऊपर कौन बैठे हुए हैं। इसलिए आप जब ऐसे संघ में जाते हो जहां आपसे मोर क्वालिफाइड लोग हैं, तो एक्चुअली वो हमारे अंदर ह्यूमिलिटी लाना चाहिए। लेकिन होता क्या है, हमारे अंदर ईर्ष्या आती है, अरे ये मेरे से ऊपर क्यों है, मैं इसको नीचे उतार करके मैं ऊपर बैठूंगा। ये भौतिक चेतना है। लेकिन आध्यात्मिक चेतना क्या है, वहां पर एक व्यक्ति जो है वो क्या सोचता है, अरे ये देखो ये कितने एडवांस डिवोटी है, हाँ मैं तो कितना तुच्छ हूँ, और वहां पर हम विनम्र होकर के उसे सीखने का प्रयास करते हैं। तो ये आध्यात्मिक चेतना है। मेंटल लेवल पे कभी भी अगर हमें कोई कुछ डांट देता है, कुछ बोल देता है, कुछ अगर हमें कोई करेक्शन देता है, तो तुरंत हम लोग जो है एकदम हाइपर हो जाते हैं, भड़क जाते हैं, अरे क्या मुझे करेक्शन दिया, मैं इतना महान हूँ, जानते नहीं हो मैं कौन हूँ, मैं ये हूँ, मैं वो हूँ। लेकिन हमको समझना चाहिए कि मैं क्या हूँ वास्तव में। अरे अगर भगवान के क्रिएशन को आप देखोगे, एक बार प्रभुपाद जी परम पूज्य तमाल कृष्ण महाराज को लेकर के न्यूयॉर्क के एक टेम्पल में खड़े हुए थे एक बालकनी पर, और उनको ऊपर दिखा रहे थे आकाश में। उन्होंने कहा Tamal see what is there you see, ये Prabhupada is a vast sky. तो प्रभुपाद जी ने कहा see there are innumerable universes, इस संसार में बहुत सारे ब्रह्मांड है, उस ब्रह्मांडों में से एक ब्रह्मांड ये है, उस ब्रह्मांड में से बहुत गैलेक्सी है, इसमें से एक अपना मिल्की वे गैलेक्सी है, उस मिल्की वे गैलेक्सी में बहुत सारे प्लैनेट्स है, उसमें अपना एक प्लैनेट है वो है अर्थ, और उस अर्थ में जो है बहुत सारे कॉन्टिनेंट है, उसमें मतलब सात कॉन्टिनेंट ऑफ कोर्स, उसमें एक है ये अमेरिका, और इसमें बहुत सारे स्टेट्स है, उसमें एक ये USA United States of America है, हाँ, उसमें बहुत सारे शहर है, उसमें ये एक न्यूयॉर्क शहर है, उसमें बहुत सारे गलियां हैं, और उसमें से एक ये स्ट्रीट है, स्ट्रीट है, और उसमें कई सारे बिल्डिंग्स है, उसमें से ये एक बिल्डिंग है, और उसमें कई सारे लोग रहते हैं, उसमें से एक है तमाल कृष्ण गोस्वामी, और वो सोचता है कि मैं बहुत महान मैनेजर हूँ। तो महाराज बता रहे थे उस समय जब प्रभुपाद जी ने कहा तो उनका पूरा अहंकार जो है वो खत्म हो गया वहां पर। उन्होंने मतलब अहंकार इनसे ऑफकोर्स अंदर नहीं था, लेकिन उन्हें सोचा कि मैं जो सोच रहा था कि मैं मैं इतने लोग को मैनेज कर रहा हूँ, मैं ये प्रॉपर्टी का देख रहा हूँ, ये कर रहा हूँ, वो कर रहा हूँ, वो सारा चीज जो है वो पूरा नीचे दब गया। तो अगर आप कंपेयर करोगे हमारी पोजीशन क्या है इस संसार में, अरे कभी समुद्र के सामने जाके खड़े होइए, प्रभुपाद जी कहते थे दिस इज रियल ह्यूमिलिटी.
समुद्र के सामने या कोई बड़े पहाड़ के सामने जाके खड़े होइए और आप देखिए क्या है, हम लोग कुछ नहीं है। एक लहर आएगा समुद्र का, हमें कहाँ फेंकाएंगे कुछ भरोसा नहीं है, या पहाड़ से एक पत्थर सिर पे गिरेगा वहीं के वहीं हम चटनी बन जाएंगे। तो क्या है हमारी स्थिति? किसी भी क्षण कुछ एक अटैक आया हार्ट में, हमारा ब्लॉकेज हुआ, ले वहीं कहानी खत्म। और हम लोग इतने, इतना ईगो को लेके सर पे लेके चलते हैं कि मैं बहुत महान हूँ, मेरे बिना कुछ नहीं होगा इस संसार में, मैं जो चाहता हूँ वैसा ही हो, सब कुछ मेरे हिसाब से चले। अननेसेसरी ईगो, अननेसेसरी जो है फॉल्स प्राइड, अननेसेसरी। तो हम लोगों को कंटेम्पलेट करना चाहिए, actually I am nothing, I am surviving because of help of so many other people. इस दुनिया में मैं जिंदा हूं, मैं मौजूद हूं, मेरा अस्तित्व है क्योंकि बाकी कई सारे लोग मेरे जीवन में हेल्प कर रहे हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल आज हम टेम्पल में रह रहे हैं, तो आज अगर कुक सुबह उठ करके कुकिंग नहीं करेगा तो मुझे प्रसाद भी नहीं मिलेगा, खाने को लोग प्रसाद नहीं मिल पाएगा। अगर आज अगर पुजारी जाके ऑल्टर में नहीं खोलेगा तो सुबह मैं उठ के भगवान को दर्शन भी नहीं कर पाऊंगा। तो कितने लोगों का कोलैबोरेटिव एफर्ट है मुझे भक्ति में आगे बढ़ाने के लिए। वैसे आपकी जिंदगी में भी आपको बढ़ाने के लिए बहुत लोगों ने बहुत मेहनत किया है। आपके माता-पिता, आपके भाई-बहन, आपके जो रिलेटिव्स हैं उन लोगों ने, आपके, अ, अभी जो करंट स्पाउस है या बच्चे हैं जो है, सबका कंट्रीब्यूशन हमें जिंदगी में आगे बढ़ाने के लिए। और हम लोग उस सबको भूल करके अपने आप को इतना इंपॉर्टेंस दे रहे हैं। And that too we are giving importance to what? This body. हम इस शरीर को इतना, इतना महत्व देते हैं जो कभी भी हमें धोखा दे सकता है और जो हमें इतना तकलीफ देता है। वास्तव में हमारा शरीर हमें कितना तकलीफ देता है। कभी कहीं चोट लग जाती है, कभी हेडेक हो जाता है, कभी दांत दुख रहा है, कभी पेट खराब है, है ना, तो कभी हम बीमार पड़ जाते हैं। तो कितना तकलीफ ये बॉडी दे रहा है और इस बॉडी को लेकर के हम कितना घमंड करते हैं, हम कितने सुंदर है, हम कितने स्मार्ट है, हम कितने इंटेलिजेंट है। अरे ये बॉडी जो एक दिन हमें छोड़ के जाने वाला है, उसको लेकर के हम लोग इतने घमंडी हो रखे हैं, क्यों भाई? तो ये कंटेम्पलेट करना चाहिए। Then when we contemplate mentally like this, then we really become humble. तब हम विनम्र बनते हैं। और जब आप विनम्र बनते हो, आप भगवान की कृपा को अट्रैक्ट करते हो। When we become actually humble, we attract the mercy of Lord. भगवान की कृपा को आप अट्रैक्ट करते हो जब आप विनम्र बनते हो। और ये विनम्रता आर्टिफिशियली नहीं है, आर्टिफिशियली जेन्युइनली आप हृदय से फील करते हो कि मैं कोई महान नहीं हूं, मैं एक साधारण व्यक्ति हूं और मैं भी इन सब में। और आप देखोगे जो व्यक्ति विनम्र होता है ना, सब लोग उसे पसंद करते हैं।
आप देखो कि दुनिया में लोनलीनेस का प्रॉब्लम है, क्यों है? क्योंकि जो व्यक्ति लोनली होता है ना, वो सोचता है मैं ही सब कुछ हूँ, my way is the highway, जो मैं सोचता हूँ वही सब कुछ वो सही है। नहीं, ऐसा नहीं है। इसीलिए जो विनम्र रहता है हर लोग उससे आके मिलना चाहेंगे, क्योंकि वो जानते हैं ये व्यक्ति का कुछ पर्सनल एजेंडा नहीं है, ये व्यक्ति डाउन टू अर्थ है, और ये व्यक्ति मेरी कमियाँ को जानने के बाद भी मुझसे, मुझे पसंद करेगा या मुझे कोई जजमेंटल वे में मुझे जज नहीं करेगा। हाँ, क्योंकि विनम्र डिवोटी, विनम्र भक्त जो होते हैं वो कभी किसी को जज नहीं करते हैं। वो हर एक व्यक्ति को देखते हैं कि ये मुझसे महान है, ये मुझसे ग्रेट है, और किसी को बिलिटिल नहीं करते। आप समझते हो बिलिटलिंग, बिलिटलिंग मतलब दूसरों को नीचा दिखाना। नेवर एवर do that. हमें कभी भी ये नहीं करना चाहिए कि हम दूसरों को नीचा दिखाएँ, नहीं। आप एक बात सोचिए, भगवान की प्रकृति, भगवान की कृपा से हर एक व्यक्ति के अंदर कोई ना कोई गुण है। और एक बात आपको बता दूँ, कभी-कभी क्या होता है, कुछ गुण हमारे अंदर या दूसरों के अंदर अभी प्रकट नहीं हुए, लेकिन आने वाले समय में जो है वो गुण प्रकट हो जाएँगे, है ना। जैसे आ, एक बार एक, एक डिवोटी थे जो सैफरॉन में थे, तो ब्रह्मचारी थे, और दूसरे एक डिवोटी थे वो गृहस्थ थे, तो वो व्हाइट पहने हुए थे। तो जनरली कभी-कभी क्या भक्तों में ऐसा फीलिंग आ जाता है कि हाँ सैफरॉन मतलब ज्यादा एडवांस डिवोटी, ऐसा एक जनरल है, ऐसा कुछ सच्चाई नहीं है इसमें, लेकिन लोग ऐसा मानते हैं कि सैफरॉन मतलब मोर रिनाउंस्ड है और ये थोड़ा और डेडिकेटेड डिवोटी है, भक्त है। तो वो उसके मन में ऐसा फील आ रहा होगा कि अरे मैं तो सैफरॉन हूँ और ये व्हाइट में है। कुछ साल बाद जाके क्या हुआ, जो ये गृहस्थ भक्त थे ये संन्यास ले लिए, तो ये सैफरॉन पहन लिए, और ये ब्रह्मचारी की शादी हो गई। तो ये ब्रह्मचारी शादी करके व्हाइट पहन करके व्हाइट में रहे, और ये जो गृहस्थ थे ये संन्यास लेकर के सैफरॉन पहन लिए। और फिर जाके ये बड़े, बहुत बड़े प्रचारक बने, ये संन्यासी जो है बड़े प्रचारक बने, इनके कई सारे शिष्य हुए। तो एक बार इनके प्रोग्राम में ये कह रहे थे कि when I met first time, जब मैं पहली बार मिला था इस अ, अ, भक्त से, तो वो व्हाइट में थे, मैं सैफरॉन था, लेकिन आज मैं व्हाइट में हूँ, ये सैफरॉन में। ये बड़े आश्चर्य की बात है। कहने का मतलब है, ऑफकोर्स दोनों ही बहुत अच्छे भक्त हैं, लेकिन कहने का मतलब ये है कि कल जाकर के स्थिति किसकी बदलेगी कोई जानता नहीं है, कोई जानता नहीं है कल जाके क्या होगा और पासा कैसे पलटेगा। नोबडी नोज दैट. इसलिए better not to behave in a way which is detrimental today. आज आप ऐसा बिहेवियर मत कीजिए जो किसी के जिंदगी में डेट्रीमेंटल हो, या उसके मन में आपके प्रति ईर्ष्या आए या क्रोध आए या ये भावना है, क्योंकि हम जानते नहीं है कल स्थिति बदल सकती है, कुछ भी हो सकता है। हाँ, कई बार ऐसा उदाहरण देखा गया है कि जो आज राजा है कल वो रंग बन जाता है, जो आज रंग है कल वो राजा बन जाता है। कुछ भी हो सकता है। ये भगवान की प्रकृति है, ये निरंतर चेंज होता जा रहा है, इसमें किसी की स्थिति बदल जाएगी, कोई जानता नहीं क्या होने वाला है। इसलिए जो लोग विनम्र रहते हैं वो हमेशा चाहे भगवान उनको बहुत ज्यादा ऐश्वर्य दे, सफलता दे, तभी विनम्र रहते हैं, चाहे भगवान उनके जीवन में कष्ट दे तभी वो विनम्र रहते हैं। दोनों स्थिति में समान। यही चीज भगवान पसंद करते हैं। जो व्यक्ति ना तो ज्यादा खुशी में ज्यादा इलेटेड होता है, ना दुख में ज्यादा डिस्ट्रेस होता है, that person Krishna likes very much. ये समभाव है, समभाव में जो रहता है। तो आप देखोगे, इसलिए भक्ति जो लोग करते हैं वो लोग हमेशा नॉर्मल है, ज्यादा वो लोग एक्साइटेड नहीं होते, अरे हाँ अभी मुझे ये मिल गया, ये मिल गया, या ज्यादा दुख आया तो ज्यादा दुखी नहीं होना, क्योंकि उनको पता है हर चीज चेंज हो रही है, आज दुख है कल सुख आ जाएगा, कल, आज सुख है कल दुख आएगा। तो ये डुअलिटी जो जिंदगी की डुअलिटी को जो लोग समझ जाते हैं, this people can remain humble. जो डुअलिटी को समझते हैं दुनिया में कि हाँ आज ये सुख आ रहा है तो कल इसका उल्टा आने वाला है, आज दुख आ रहा है तो इसका उल्टा आने वाला है। तो that's why we have to practice this humility. And of course ये इतना इंटरेस्टिंग टॉपिक है कि ह्यूमिलिटी पे पूरा एक सेमिनार हो सकता है, टॉलरेंस पे हो सकता है। मैंने तो आज अमान्य मान्य देना पे भी बोला नहीं, टॉलरेंस को भी हमें कल्टीवेट हम कर सकते हैं by seeing examples of tolerance. इसलिए हमें शास्त्र पढ़ना चाहिए। आप जब गीता भागवतम पढ़ते हो और आप उसमें पढ़ते हो ऐसे एग्जाम्पल का टॉलरेंस, लाइक एक सबसे प्रसिद्ध एग्जाम्पल मुझे हमेशा याद आता है वह बलि महाराज का। क्या टॉलरेट कर रहे हैं वो। हाँ, जिस, जिस वामन देव को उन्होंने अपना सर्वोच्च अर्पण कर दिया, वही वामन देव उनको वरुण पास से बांध देते हैं और उनको इतना ह्यूमिलिएट करते सबके सामने, फिर भी वो अपना सब कुछ समर्पण कर देते हैं। और यही समर्पण की भावना, यही टॉलरेंस भगवान को इतना प्रसन्न करती है कि भगवान उसको सुतल, आ, सुतल लोक का राजा बना करके उसके द्वारपाल बन जाते हैं। तो एक्सट्रीम टॉलरेंस दिखाते हैं वहां पर Bali Maharaj. It's not easy, very difficult, but जब हम ऐसे उदाहरण पढ़ते हैं और सीखते हैं, हरिदास ठाकुर क्या टॉलरेंस, 22 मार्केट प्लेस में उनको घसीट घसीट के मारा गया, लेकिन कभी भी कंप्लेन नहीं किए भगवान को, कभी नहीं। क्या क्या सहा है लोगों ने भक्ति को प्राप्त करने के लिए। अगर आप उसकी स्टोरी पढ़ोगे सब लोगों की, आप, आपका हृदय गदगद हो जाएगा, अरे क्या ऐसे लोग हैं, हमारी क्या, हमारी इनके सामने क्या हैसियत है। बट स्टिल भक्ति को प्राप्त करने के लोगों ने क्या क्या नहीं सहा है। भगवान स्वयं रूप गोस्वामी, सनातन गोस्वामी बड़े मिनिस्टर थे नवाब हुसैन शाह के सामने, जब चैतन्य महाप्रभु के सामने गए अपने दांत के बीच में तृण रख करके, तो दांत के बीच में स्ट्रॉ रखना मतलब एक्सट्रीम ह्यूमिलिटी का वो पात्र है। और इतने हम्बली महाप्रभु के सामने सरेंडर किए, महाप्रभु बोले अरे इतना विनम्र मत बोलो, तुम्हारी विनम्रता देख के मेरा मन फट रहा है। महाप्रभु ने कहा कि सनातन तुम्हारी विनम्रता देख करके मेरा मन फट रहा है, है ना। जब सनातन गोस्वामी गोवर्धन परिक्रमा करते थे हर दिन, भगवान कृष्ण को स्वयं आना पड़ गया। उसने कहा सनातन तुम वृद्ध हो चुके हो, अभी मत करो परिक्रमा। आज तो 22 किलोमीटर, उसमें 42 किलोमीटर की परिक्रमा थी आज से 500 साल पहले।
तो बोले नहीं नहीं नहीं, ये तो मेरी सेवा है। तब भगवान ने उनको एक शिला दिया, गोवर्धन शिला, और कहा इसकी चार परिक्रमा कर लेना तो तुम्हारी गोवर्धन परिक्रमा हो जाएगी। सनातन इतना विनम्रता मत दिखाओ, इतना टॉलरेंट मत करो, मेरे से सहा नहीं जा रहा है। सोचिए भगवान आके कह रहे हैं कि मुझसे सहा नहीं जा रहा। तो ये है भक्त लोग जो भगवान को ऐसे कैप्चर कर लेते हैं। तो हमें भी प्रार्थना करना चाहिए कि भगवान हमें भी ये विनम्रता की भाव, ये टॉलरेंस का भाव दीजिए, ताकि हम भी जिस भी स्थिति में हो आपको स्मरण करें और हम जो जिन लोगों के साथ हम रह रहे हैं उनको हम खुश कर पाए, उनको हम वो हमारे व्यवहार से संतुष्ट रहे, खुश रहे। और आप देखोगे अगर आप ये सब चीज प्रैक्टिस करोगे ना, इवन दो अगर हमारे रिलेशनशिप्स खराब हैं, बिगड़े हुए हैं, आप कुछ समय में देखना ऑटोमेटिक ये रिवाइव हो जाएंगे। मैं आपको गारंटी देता हूं, जो लोग शास्त्र के इन उदाहरण को फॉलो करते हैं, इन शिक्षा को फॉलो करते हैं, at the end they will be winner. ये देखा गया इतिहास में। जो लोग विनम्रता रह करके सब कुछ सहते हुए भी आगे चलते हैं और अपने प्रिंसिपल्स को स्ट्रांग रखते हैं, अंत में भगवान उनको ही विजय प्राप्त कराते हैं। देखना बड़े बड़े लोग, लोग जो झुक जाएंगे आपके सामने।